नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त वास्तु व अंक ज्योतिष सलाहकार मानवेंद्र सिंह। आज जो विषय मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ वो अंक ज्योतिष से संबंधित ही है और उसमें भी हम बात करेंगे mulank 5 वालों की, है ना। mulank 5 है, चौदह है, तेईस है, जिनके भी mulank है, नाम है, आखिर इसके प्रभाव क्षेत्र में आते हैं, तो वो ank 5 की तरंगों का विशेष प्रभाव उनके ऊपर रहता है, उन व्यक्तियों के ऊपर। अब ank 5 किसका ग्रह माना गया है? बुध का ग्रह माना गया है। और बुध बहुत चंचल स्वभाव का होता है, ज्ञान का, बुद्धि का सूचक माना गया है बुध को, है ना, लेकिन अस्थिरता का कारक भी माना गया है। और ज्ञानेंद्रियों, हाँ, कितनी ज्ञानेंद्रियाँ होती है? 5 ज्ञानेंद्रियाँ होती है, है ना, ज्ञानेंद्रियों का कारक भी माना गया है। तो पंच तत्वों से निर्मित होता है हमारा शरीर, तो पा-, ank 5 हम उससे रेजोनेट करता है। तो अब इसमें ये व्यक्ति कैसे होते हैं? देखिए, ये मदले मझले, है ना, एक ठीक ठाक हाइट होती है इनकी, बहुत ज़्यादा विशेष लंबे चौड़े नहीं होते हैं ये, एक सामान्य से कम इनकी हाइट होती है। अगर बुध वाला कोई ank 5 के प्रभाव में तो उनकी हाइट कम होगी, है ना। और हाँ, ज्ञान बहुत होता है, ज्ञान का और मतलब 5 अंक को ज्ञान का भी माना गया है। ज्ञान इन द सेंस डॉक्टरी पेशे से, इन्वेस्टिगेशन से संबंधित, एनालिसिस से संबंधित जो ज्ञान होता है उससे रिलेटेड इसका कारक माना गया है। मझले कद के होंगे, नाटे कद के देखे गए हैं ना, मझले मतलब नाटे, एवरेज हाइट से कम होती है ऐसे लोगों की हाइट। इनका जो मुख है वो गोल होता है, क्योंकि बुध को गोल हमने देखा ना, गणेश जी को हम देखते हैं तो गोल उस टाइप में होता है, भारी भरकम नहीं कहूँगा, गोल चेहरा होता है, मध्यम रंग साफ रहेगा <clears throat> और चलते बहुत तेज हैं, जल्दबाजी से जो भी काम करेंगे जल्दबाजी वाला काम होगा, ये स्लो काम नहीं होते, फुर्ती, फुर्तीले, इसीलिए इन्हें फुर्तीला भी कहा जाता है, है ना। जल्दबाजी, आवेश में आके जल्दबाजी में काम करना, उसमें कई बार काम बिगड़ते भी हैं, लेकिन करेंगे ये जल्दबाजी में ही। हाँ, ये क्या होंगे? बुद्धिमान होंगे, ज्ञानी हो सक बिल्कुल होंगे, पूर्वाभास क्षमता इनकी बहुत अच्छी होती है और वैज्ञानिक और चतुर होते हैं, चालाक होते हैं, बिजनेस के मामले में बहुत अच्छे हैं, इनका कोई सानी नहीं। जहाँ कुछ कैलकुलेशन का काम आ जाए वहाँ इनको कोई पछाड़ ही नहीं सकता, है ना। और ये हमेशा छोटे से लेके जब तक बड़े होंगे, छोट जब बाल रूप में होंगे तब भी चतुर होंगे, युवा अवस्था में भी चतुर होंगे और वृद्धावस्था में भी जाते जाते इनका वो ही, वो चतुरता इनमें बनी रहती है, ऐसा नहीं है कम हो जाती है। और वही जल्दबाजी भी हम देखते हैं ना, एक वृद्धावस्था में आदमी स्लो हो जाता है, लेकिन ये आखिर ank 5 वाले हैं तो ये नहीं होंगे, है ना। तो वो जैसे आपने एक कहावत सुनी होगी, उम्र बचपन की, दिल बचपन का, तो इनका हमेशा दिल बचपन का ही रहता है। ये उछल कूद करते रहते हैं, जल्दबाजी हर चीज़ में, भागा दौड़ी, सटीकता, दिमाग की शक्ति इनकी बहुत तेज होती है और बहुत भाषाओं के ज्ञानी होते हैं और एक परिवर्तनशीलता इनमें बहुत होती है। तो ये क्या होते हैं, जैसा जो व्यक्ति होता है उसी के साथ वैसे हो जाते हैं। और कोई व्यापारिक दृष्टिकोण इनका इतना तेज है कि कोई शत्रु भी है लेकिन वो इनसे व्यापार की बात करेगा तो ये वो शत्रुता भूल के व्यापार के बारे में इनको आप आ, बता दीजिए कि यहाँ हमें कितना फ़ायदा होने वाला है, तो फिर वो शत्रुता भूल के उसके साथ कार्य करने लग जाएंगे। उस चीज़ को लंबे समय तक नहीं रखते। कोई भी वैर या वैर भाव है या शत्रुता है उसे ज़्यादा दिन तक गांठ बांध के नहीं रखते। हाँ, बुद्धिजीवी ये होते हैं, है ना, धन बहुत कमाते हैं और बहुभाषीय भी होते हैं। इन्हें लैंग्वेजेस का बहुत अच्छा, आखिर ऐसे व्यक्ति लैंग्वेजेस भी करते हैं तो अच्छे गाइड अच्छे बन सकते हैं, है ना, ज्योतिषी भी हो सकते हैं, धार्मिक कार्यों में काफ़ी व्यय करते हैं, है ना, और इनकी गुरु और धर्म में जो आस्था होती है वो प्रगाढ़ होती है। ऐसा नहीं है कि आज है कल नहीं है, हमेशा रहेगी जब तक ये है। तो जैसे इनके विवेचना वाले काम हैं, एनालिसिस या जांच पड़ताल, इन्वेस्टिगेशन वाले काम हैं, उसमें इनकी मानसिक शक्ति बहुत उत्तम होती है। तो सेल्स में, अकाउंट्स में ऐसे लोग बहुत, है ना, निपुण गणितज्ञ, है ना, सारा हिसाब किताब सा आप आपने दो पाँच साल से ख़राब कर रखा वो कुछ दिनों में ही सही कर देते हैं। हाँ, जल्दबाज काफ़ी होते हैं, फुर्तीले होते हैं, फुर्ती से काम निपटाने के इच्छुक होते हैं, है ना, किसी भी बात को अधिक समय तक नहीं रखते। ये इनकी एक खासियत खासियत भी है और ये अपने फ़ायदे की सोचते हैं, है ना। तो ये किसी मतलब किसी ने इन्हें चोट भी दी है, है ना, कोई इन्हें परेशान भी कर रहा है, लेकिन जहाँ फिर ये उस बात को जल्दी भूल भी जाएंगे और क्षमा भी कर देंगे, है ना। बुद्धि सूक्ष्म बहुत होती है तो बिगड़ भी जल्दी जाते हैं, परंतु आप इनके जब भी धन से संबंधित, लाभ से संबंधित कोई भी बात करेंगे तो ये सब भूल जाएंगे, क्षमा कर देंगे। तो ये चीज़ें इनके अंदर होती है। विद्या के मामले में देखिए, ज्ञाता तो होते ही हैं, मैंने कहा मैथमेटिशियन हो सकते हैं, उत्तम विद्या होती है, है ना। इनकी विद्या कम भी हो तो नॉलेज पूरी होती है, मतलब एजुकेशन एजुकेट एजुकेशन हो या ना हो, नॉलेजेबल पूरे होंगे ये। नॉलेज हर क्षेत्र की नॉलेज होगी, है ना। तो अब ये क्या, विज्ञान, गणित, फिलॉसफी, मनोविज्ञान इनके मुख्य विषय होते हैं, है ना। और धार्मिक ग्रंथ और गुप्त विद्या में भी इनकी विशेष रुचि होती है, क्योंकि इनकी पूर्वाभास क्षमता बहुत अच्छी होती है। अब इनके प्रेम संबंधों की हम बात करें तो देखिए, प्रेम संबंध ये मिलनसार होते हैं, तो बहुत जल्दी लोगों में घुल मिल जाते भी हैं। तो क्या होता है प्रेम संबंध, लेकिन परिवर्तनशीलता है ना, बार बार पलटते रहते हैं, तो वहाँ प्रेम संबंध थोड़े स्थायी आ, आखिर दूसरे अंक विपरीत हो तो फिर नहीं रह पाते। अन्यथा प्रेम संबंध भी इनके अच्छे रहते हैं। लेकिन हमें ये भी देखना है कि किन अंकों के साथ में इनकी पॉजिटिव है तो वहाँ प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे, कहीं नेगेटिव है तो फिर नहीं रहेंगे। अब जैसे दो या छः वाले हैं वो इनके मित्र होते हैं तो वहाँ इन्हें पॉजिटिवनेस मिलेगी, एक वाले के साथ पॉजिटिवनेस मिलेगी, बाकी इनका जो भी शत्रु अंक है तो फिर वहाँ पे इन्हें नुकसान उठाना पड़ेगा। अब ये देखिए भाई बहन और इनकी जो परिजन और मित्रों की स्थिति है वो ऐसी रहती है। आखिर कोई लड़की है पाँच अंक वाली तो आप देखिएगा वो अपने घर में सबसे बड़ी होती है। जी, ये आप देखिएगा एक बार, जो लड़की है अगर पाँच mulank या नामांक वाली है, विशेषकर mulank वाली, तो वो अपने घर में सबसे बड़ी होगी, आप देख लीजिएगा, है ना। और पाँच mulank के मतलब ये गारंटी है कि आखिर कोई पाँच mulank वाला व्यक्ति भी है तो उसकी बड़ी बहन अवश्य होगी। ये आप देखिएगा, फिर मुझे इसका फीडबैक दीजिएगा, है ना। इनको, हाँ, इनको ये क्या है, मित्र इनको लाभ देते हैं, है ना, और ये भी मित्रों को लाभ देते हैं, क्योंकि ये बिजनेस सारा काम आखिर आपने जैसे ये बिगड़े हुए हैं, आपने नोट बाहर निकाल दिया और बोले यार अपन तो ये बिजनेस करते हैं, तो ये तुरंत तैयार हो जाएंगे, भूल जाएंगे। अगर ये आपसे गुस्सा भी है तो तैयार हो जाएंगे। हाँ, यात्रा यात्राएं ये खूब करते हैं, क्योंकि बुध है ही यात्रा प्रधान। यात्रा नहीं करेंगे, आखिर ठहराव आ गया तो फिर ये बीमार पड़ जाएंगे। जितना ये घूमेंगे, है ना, विदेशों में यात्रा करना या यात्रा से संबंधित व्यवसाय या व्यापार करना, उसमें इन्हें सफलता मिलेगी ही मिलेगी, कोई नहीं रोक सकता। हाँ, ये रुक के काम करने की कोशिश करेंगे, वहाँ ये परेशान हो जाएंगे। तो इसका इन्हें विशेष ध्यान रखना है। अब इनका रोजगार, व्यवसाय और आर्थिक स्थिति कैसी रह सकती है, ये अच्छे गणितज्ञ हो सकते हैं, अर्थशास्त्री हो सकते हैं, उत्तम व्यवसाय वाले हो सकते हैं, चतुर, मतलब हर किसी को पहले से ही भांप लेना, है ना, उसके मन में क्या चल रहा है पहले ही भांप लेंगे। व्यापारी हो सकते हैं, व्यापारी तो खैर इनका व्यापारिक वो दृष्टिकोण ही होता है, तो व्यापारी ये पक्का होंगे। बैंक मैनेजर है, अकाउंटेंट है, ऑडिटर है, लेखन के कार्य में ये हो सकते हैं। हाँ, आखिर कुछ अच्छे इनके साथ में सहयोगी अंक मिल जाएं तो म्यूजिक कंपोजर भी देखे गए हैं। और जहाँ बुद्धि और गणित का काम आ जाए, है ना, और जैसे वाद्य यंत्र हुए, है ना, वाद बनाने वाले, धुन बनाने वाले, उनमें निपुण होते हैं ये लोग। और जहाँ गणित और इसका काम आ जाए तो वहाँ ank 5 वालों को बिना सोचे समझे इन्हें आ, कर लेना चाहिए। सेल्स के बहुत अच्छे होते हैं, कोई भी चीज़ हमें बेचनी करनी हो उसके इस उसमें इनका कोई सानी नहीं है, तुरंत बेच देंगे। जो काम हमारे दस लोग करते हैं वो ये एक आदमी कर देंगे। हाँ, और इसी में इनका स्वास्थ्य और बीमारी की बात की जाए तो ये क्या है, दिमाग की जो शक्ति है उसका प्रयोग अधिक करने के कारण क्या होता है, इन्हें ऐसे अनिंद्रा वाले, लकवा वाले रोग भी लग सकते हैं।
है ना, पैरालिसिस अटैक वगैरह, क्योंकि बहुत ज़्यादा, और फिर जैसे ही बुध खराब होता है तो इन्हें चमड़ी से प्रभावित, तंतु प्रणाली, है ना, ये हो सकता है। चिंता भ्रम और एक वाणी दोष का भी इनके लिए बहुत, क्योंकि ये बोलने, कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी होती है इनकी, तो जब बुध पीड़ित होगा तो कम्युनिकेशन स्किल चली जाएगी, है ना, और पैरालिसिस भी हो सकता है क्योंकि दिमाग का बहुत इस्तेमाल करते हैं। अब इनके लिए शुभ रंग, या पहले शुभ रंग की हम बात करें तो शुभ रंग इनके लिए हरा होता है, हल्का खाकी रंग का ये इस्तेमाल कर सकते हैं। शुभ दिन इनके लिए बुधवार है, शुक्रवार है, है ना, सोमवार है, ये शुभ दिन है। और आप क्या करना चाहिए इन्हें, आखिर शुभ रत्न और उपाय की बात करूं तो इन्हें पाँच रत्ती, सवा पाँच या सवा तीन रत्ती, पाँच रत्ती मूंगा इन्हें ये पन्ना, सॉरी पन्ना इन्हें पहनना चाहिए। और वो क्या करना चाहिए, बाएं हाथ की कनिष्ठा अंगुली के अंदर पहनना चाहिए, है ना, और बुधवार को धारण करना चाहिए। और किसकी पूजा करनी चाहिए, आखिर व्यापार और नौकरी में इन्हें घाटा हो रहा हो तो इन्हें क्या करना चाहिए, साबुत मूंग, है ना, वो जानवरों में खिलाने चाहिए। चिड़िया वगैरह होती है या कोई भी पशु पक्षी, किसी को भी ये खिला सकते हैं, या गणेश जी की ये आ, पूजा करें, अर्चना करें, आराधना करें, है ना। आज के लिए इतना ही दोस्तों। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, और आखिर अच्छा लगा तो तो भी, और नहीं लगा है तो भी लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हाँ, मेरे आगे आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, आ, उसके लिए आपसे निवेदन है कि इस बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आपको भी समस्या ना हो और आप मेरे वीडियो देख पाएँ। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।